इस वक्त हम Ranchi में जज कॉलोनी के गेट पे मौजूद हैं। pooja singhal की यहाँ पे जज प्रभात कुमार के घर पे पेशी हो रही है। आज ही pooja singhal को लंबी पूछताछ के बाद ईडी ने गिरफ्तार किया है। ईडी के जोनल ऑफिस में ही pooja singhal का मेडिकल जांच कराया गया था, उसके बाद सीधा उनको यहाँ पर जज के आवासीय कार्यालय में लाया गया है। हमारे सूत्र बता रहे हैं कि ईडी जो है रिमांड के लिए आवेदन कर सकती है। ईडी इनको रिमांड पे लेना चाहती है, रिमांड पे रख के पूछताछ करना चाहती है। पूरे मामले पर अंदर अभी जो है सुनवाई जारी है। जज के घर पर ही pooja singhal की पेशी हुई है। ये भी हो सकता है कि अगर उनको आज रिमांड पर नहीं भेजा गया तो हो सकता है आज के लिए उनको होटवार जेल भेज दिया जाए। अभी सुनने में आ रहा है कि करीब कुछ समय लग सकता है इस मामले में क्लियर होने में कि क्या इनको होटवार जेल आज भेजा जाएगा या ईडी के रिमांड पे भेजा जाएगा। बता दें, यहाँ पर देखिए जज कॉलोनी का जो गेट है उसको मीडिया के लिए बंद कर दिया गया है। ठीक अंदर जाके लेफ्ट साइड में जज प्रभात कुमार का घर है, जहाँ पे pooja singhal की पेशी चल रही है। और जो हमारे सूत्र बता रहे हैं कि ईडी जो है रिमांड के लिए आवेदन दे सकती है। ईडी इनको रिमांड पे लेकर पूछताछ करना चाहती है। मनरेगा घोटाले के पैसों की मनी लॉन्ड्रिंग की जांच ईडी इनके खिलाफ कर रही थी, इसी में इनकी गिरफ्तारी हुई है। 2008 का मामला है, 18 करोड़ रुपए का घोटाला हुआ था मनरेगा में। उस समय यह खूंटी की डीसी हुआ करती थी, उसी मामले में गिरफ्तारी हुई है। इनके पति अभिषेक झा अभी भी ईडी के जोनल ऑफिस में मौजूद हैं, उनसे पूछताछ किया जा रहा है। तो हमारे सूत्र बता रहे हैं उनकी भी कभी भी गिरफ्तारी हो सकती है। वहीं इनके जो सीए हैं सुमन, उनको आज से छः दिन पहले ही गिरफ्तार किया गया था, जिसके बाद ईडी ने पाँच दिन के लिए उनको रिमांड पे लिया था। आज pooja singhal की शाम साढ़े पाँच बजे गिरफ्तारी हुई, उसके बाद वहीं पर उनका मेडिकल हुआ। मेडिकल जांच वहीं ईडी के जोनल ऑफिस में कराया गया, मेडिकल टीम को वहीं बुलाया गया था। उसके बाद से सीधा उनको यहाँ जज के आवासीय कार्यालय में लाया गया है। कैमरा पर्सन सलेश के साथ शशांक कुमार, ABP news, Ranchi.